Hello students, good morning, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ अर्थशास्त्र का पहला अध्याय, जिसका नाम है पालमपुर गांव की कहानी। इस कहानी के ज़रिए इसमें पालमपुर एक काल्पनिक गांव है और इस काल्पनिक गांव के ज़रिए हम ये जानेंगे कि उत्पादन क्या होता है और कैसे किया जाता है। सबसे पहले उत्पादन को समझ लेते हैं। उत्पादन होता है ऐसी वस्तुएं को बनाना या पैदा करना जिससे हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। और इस कहानी के ज़रिए हम ये जानेंगे कि कैसे पालमपुर गांव के जो लोग हैं, जब उनको जिस वस्तु या सेवा की ज़रूरत होती है तो वो किस किस प्रकार का संसाधन लेकर के उसको उपयोग करते हैं। सबसे पहले पालमपुर जो गांव है वो एक छोटा सा काल्पनिक गांव है और इसके पास इसे तीन किलोमीटर दूर एक बड़ा गांव है रायगंज और एक छोटा सा कस्बा है आगे शाहपुर। और ये रायगंज और शाहपुर से पक्की सड़क के द्वारा जुड़ा हुआ है। जब हम शाहपुर से रायगंज से होते हुए पालमपुर आएँ या पालमपुर से शाहपुर जाएं तो यातायात के अनेक साधन देखने को मिलते हैं, जैसे बैलगाड़ियाँ, भैंसा बग्गी, मोटरसाइकिल, जीप, ट्रैक्टर, ट्रक। अब इस गांव में कुल साढ़े चार सौ परिवार रहते हैं, जिसमें से जो अस्सी परिवार हैं वो उच्च जाति के हैं और गांव की ज़्यादातर ज़मीन पर इनका कब्जा है। अब बाकी जो एक तिहाई जनसंख्या बच गई वो दलित लोगों की है, जो गांव के एक छोटे से कोने में रहते हैं घास फूस के घरों में। यहाँ पर बिजली की उत्तम व्यवस्था है, नलकूप बिजली से ही चलते हैं और अनेक छोटे छोटे कार्य करने के लिए, छोटे छोटे उद्योगों को चलाने के लिए भी बिजली का प्रयोग किया जाता है। जैसा कि आजकल भारत के कुछ ऐसे गांव हैं जहां पर शिक्षा और स्वास्थ्य की आधारभूत सुविधाएं भी उपलब्ध नहीं हैं, लेकिन इस मामले में पालमपुर गांव के लोग और शिक्षार्थी विद्यार्थी बहुत खुश भाग्यशाली हैं कि उनके गांव में दो प्राथमिक विद्यालय और एक हाई स्कूल है जहां पर बच्चे शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। गांव में एक राजकीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और एक निजी औषधालय है जहां पर रोगियों का इलाज किया जा सकता है। उसके बाद उत्पादन का संगठन समझ लेते हैं। इसे हम उत्पादन के कारक भी कह सकते हैं। सबसे पहले उत्पादन का उद्देश्य क्या होता है? ऐसी वस्तुएं व सेवाएं पैदा करना जिसकी हमें आवश्यकता होती है। अब किसी भी वस्तु या सेवा को उत्पादित करने के लिए हमें चार चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहला है भूमि, भूमि एक प्राकृतिक संसाधन है और इस भूमि के साथ साथ अन्य प्राकृतिक संसाधन जैसे जल, वन, खनिज, इनकी भी आवश्यकता होती है। जो दूसरी आवश्यकता है वो होती है श्रम। श्रम दो प्रकार का होता है, शारीरिक श्रम और मानसिक श्रम। शारीरिक श्रम होता है जिसमें हम अपने शरीर से काम करते हैं, जैसे कि निर्माण कार्य में ईंटें ढोने के लिए, रिक्शा चलाने के लिए हमें जो श्रम की आवश्यकता होती है वो होता है शारीरिक श्रम। इसमें जो कम पढ़े लिखे व्यक्ति हैं उनसे भी हम काम चला सकते हैं। जब बात आती है मानसिक श्रम की, मतलब जिससे हमारे मस्तिष्क को थकावन, थकाट हो, थकान होती है, मस्तिष्क को काम करना पड़ता है और इसमें हमें उच्च शिक्षा प्राप्त व्यक्तियों की ज़रूरत होती है। उसके बाद तीसरी जो आवश्यकता होती है वो है भौतिक पूंजी। अब भौतिक पूंजी ये तो हमें हर प्रकार से जो उत्पादन करने के लिए हर स्टेज पर इसकी ज़रूरत होगी। अब भौतिक पूंजी भी दो तरह की होती है, एक होती है स्थायी पूंजी और दूसरी होती है कार्यशील पूंजी। अब स्थायी पूंजी क्या होती है? स्थायी पूंजी के अंदर आते हैं औजार, भवन और मशीन, यानी कि ऐसे संसाधन या ऐसे मशीनें, उत्पादन, औजार जिनको हम एक बार प्रयोग करने के बाद हमें बार-बार उसमें निवेश करने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी होती है कार्यशील पूंजी, जैसे कच्चा माल, नकद मुद्रा। अब जैसे एक बुनकर है, उसको कपड़ा बुनना है, लेकिन उसको उस कपड़े को बनाने के लिए कच्चा माल जो कि कपास है वो तो चाहिए, और उस कपास को किसान से खरीदने के लिए उसके पास नकद पैसे भी होने चाहिए, यानी कि कैश। इसलिए नकद पूंजी और कच्चा माल ऐसी आवश्यकताएँ हैं, ऐसी पूंजी है जो हमें उत्पादन के हर क्षेत्र पर चाहिए। उसके बाद तीस जो चौथी आवश्यकता होती है वो होती है मानव पूंजी की। मानव पूंजी मतलब मानव स्वयं, क्योंकि मानव ही अपने मस्तिष्क का प्रयोग करके इन सारे संसाधनों का इस्तेमाल करके अपने लिए लाभ अर्जित करता है, वस्तुएँ व सेवाएँ पैदा करता है। अब बात करते हैं भूमि की। भूमि जो होती है वो तो स्थिर है, भूमि तो बढ़ नहीं सकती, जबकि लगातार जनसंख्या बढ़ने के कारण भूमि जो है लगातार कम होती जा रही है। हाँ, एक तरीका है भूमि को बढ़ाने का कि जो भी बंजर ज़मीन है, अगर हम सिंचाई के द्वारा उसको कृषि योग्य भूमि बना सकें तो बेशक भूमि बढ़ सकती है, अदरवाइज़ भूमि जो है वो स्थिर है, उसको बढ़ाया नहीं जा सकता। और पालमपुर गांव के जो लोग हैं वो पिछहत्तर प्रतिशत जो लोग हैं अपनी जीविका के लिए भूमि पर ही निर्भर हैं। तो वहाँ के लोग जब भूमि नहीं बढ़ सकती तो उसके लिए क्या तरीके अपनाते हैं? उसके लिए वो अपनाते हैं बहुविध फसल प्रणाली। अब ये बहुविध फसल प्रणाली क्या है? देखो, जब बरसात का मौसम होता है या खरीफ की फसल होती है तो किसान जो है ज्वार व बाजरा उगा लेता है, जिसे वो अपने पशुओं को चारे के लिए यूज़ करता है। अक्टूबर दिसंबर का समय आते आते वो आलू की खेती कर लेता है और जैसे ही रबी की फसल का मौसम आता है तो वो गेहूं पैदा कर लेता है। कहने का अर्थ है कि उसने एक ही वर्ष में एक ही भूमि के टुकड़े से तीन फसलें पैदा कर ली। अरे यही तो बहुविध प्रणाली है। यहाँ पर देखिए, एक वर्ष में किसी भूमि पर एक से ज़्यादा फसलें पैदा करना ही तो बहुविध फसल प्रणाली है। यानी कि ज़मीन बढ़ नहीं सकती तो उसने क्या किया, बहुविध फसल प्रणाली के द्वारा अपनी फसल को ही बढ़ा लिया। अब पालमपुर के जो गांव के लोग हैं वो पहले पारंपरिक कृषि करते थे। पारंपरिक कृषि मतलब पारंपरिक कृषि मतलब जो पहले पारंपरिक बीजों के द्वारा की जाती थी और इसमें ना उपज बहुत कम होती थी। दूसरा, इन बीजों को पानी की कम ज़रूरत होती थी, इसलिए सिंचाई कम करनी पड़ती थी। और किसान उर्वरक के डालने की जगह पर खाद के रूप में गाय का गोबर या दूसरी प्राकृतिक खाद का प्रयोग करता था, जो उसको तत्काल अपने पास ही मिल जाती थी, तो ज़्यादा पैसे भी निवेश नहीं करने पड़ते थे। और ये जो कृषि होती थी पारंपरिक कृषि, ये 1960 के दशक तक की गई। लेकिन 1960 के दशक में हरित क्रांति आई। हरित क्रांति का मुख्यतः जो हरित क्रांति है वो यूपी, पंजाब और हरियाणा में आई थी। उस समय की जो प्रधानमंत्री थी श्रीमती इंदिरा गांधी, उन्होंने उन्नीस में सोचा कि कृषि के क्षेत्र में सुधार की आवश्यकता है और उन्होंने हरित क्रांति की शुरुआत करी। भारत में इस हरित हरित क्रांति को लीड किया था डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने। ये आपको याद रखना है, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत इन्होंने ही करी थी। अब इस हरित क्रांति के अंदर होता क्या है कि हम नए नए एच why we बीज यानी कि हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एच why we बोल देते हैं, ऐसे बीजों का प्रयोग करते हैं। ढेर सारा उर्वरक, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक डाल देते हैं और इन बीजों को पानी की बहुत आवश्यकता होती है, इसलिए हमने सिंचाई के नए तरीके ढूंढे, नहरें लगाई, पंप सेट लगाई, बिजली से बाँध पैदा कर, बाँध बना करके बिजली पैदा करी, ताकि जो, जिससे हमारे जो ट्यूबवेल है वो चल सकें। और खेती करने के लिए ट्रैक्टर, थ्रेसर जैसी नई नई आधुनिक मशीनों का प्रयोग किया। अब इससे हमारी फसल तो बढ़ गई। अब जो किसान, पालमपुर का जो किसान इस कृषि के, इस विधि के आने से पहले अपनी ज़मीन में 1300 किलोग्राम हेक्टेयर पर हेक्टेयर उपज पैदा कर रहा था, अब वो हरित क्रांति के आने के बाद 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पैदा करने लगा। अब ये हेक्टेयर क्या बला है? हेक्टेयर जो होती है वो भूमि मापने की एक इकाई होती है और एक हेक्टेयर 100 मीटर की भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर होती है। अब आपको लगता है ये समझ नहीं आया। अरे आप मैथमेटिक्स में पढ़ते हो कि जब एक वर्ग होता है और उसकी एक भुजा ए होती है और दूसरी भुजा भी ए होती है, क्योंकि वर्ग की तो चारों भुजाएँ एक जैसी होती है ना, तो इसका क्षेत्रफल यदि आपको वर्ग का क्षेत्रफल निकालना हो तो फॉर्मूला क्या होता है, ए का स्क्वायर कर दो। अब हमारा जो हेक्टेयर होता है वो सौ सौ होता है, यानी कि एक साइड सौ है तो हम इसका स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर करने के बाद आ जाएगा दस हज़ार स्क्वायर मीटर, यानी कि एक हेक्टेयर जो होता है वो दस हज़ार स्क्वायर मीटर के बराबर होता है। अब आया समझ? अब भूमि जो है वो है हमारी प्राकृतिक संसाधन, लेकिन जब हरित क्रांति आई तो उसके कारण उर्वरकों के अधिक प्रयोग से मिट्टी की जो उर्वरा शक्ति थी वो कम हो गई। और जब हम नलकूपों से सिंचाई करते तो भूमि के नीचे का जो जल है, भौम जल स्तर, वो भी कम हो गया। इसके साथ साथ मिट्टी के अंदर जब हमने ढेर सारे रासायनिक कीटनाशक डाले तो हमारी भूमि भी प्रदूषित हो गई। और यही कीटनाशक सिंचाई वाले पानी या बरसात वाले पानी के साथ मिलकर ज़मीन में से रिस कर नीचे चले गए तो पानी भी प्रदूषित हो गया। अब आपको समझ आया कि हरित क्रांति आने से फ़ायदे क्या हुए और नुकसान क्या हुए।
अब बात कर लेते हैं पालमपुर के गाँव में ज़मीन कैसे बटी थी। ये तो हम शुरू में पढ़ चुके हैं कि पालमपुर में साढ़े चार सौ यानी कि चार सौ पचास परिवार रहते हैं। उनमें से जो 150 परिवार हैं उनके पास ज़मीन ही नहीं है। 240 परिवार ऐसे हैं जिनके पास केवल दो हेक्टेयर लैंड है और केवल 60 परिवार ऐसे हैं जिनके पास दो हेक्टेयर से भी ज़्यादा ज़मीन है। लेकिन इसी बात को एग्जाम्पल से समझते हैं कि एक व्यक्ति है गोविंद, उसके पास 2.25 हेक्टेयर भूमि है, उसके चार बेटे हैं। लेकिन इतने बड़े परिवार का इतनी छोटी की ज़मीन से टुकड़े से इनका गुजारा नहीं होता तो ये एक भैंस रखते हैं जिसके दूध व घी बेच करके ये अपना एक्स्ट्रा अतिरिक्त इनकम, अतिरिक्त आय कमाते हैं। अब गोविंद की मृत्यु के बाद इस ज़मीन के टुकड़े को जो चारों बेटे हैं वो आपस में डिवाइड कर लेते हैं इक्वल इक्वल, तो हर किसी के पास 0.75 हेक्टेयर ज़मीन आती है। अब इतने छोटे से ज़मीन के टुकड़े पर कैसे इनकी जीविका चले, तो इनको अतिरिक्त कार्य ढूँढने की आवश्यकता है। अतिरिक्त कार्य मतलब ऐसा कार्य जो ये कृषि के साथ साथ उसको भी कर सकें। अब बात करते हैं श्रम की, कि श्रम जो होता है दूसरा हमारा सबसे आवश्यक कारक है, लेकिन ये श्रम की व्यवस्था करेगा कौन? श्रम की व्यवस्था जो छोटे किसान हैं वो तो करेंगे नहीं, कि वो तो अपने परिवारजनों के साथ मिलकर अपने खेतों में खेती करते हैं। अब श्रम की व्यवस्था कौन करेगा? तो या तो मझले या फिर बड़े किसान होते हैं, वो अपने खेतों में किराए पर श्रमिक रखते हैं। ये देखिए, ये एक चर्चा आपको दी गई है, आप अपनी किताब से पढ़ सकते हैं। डाला और रामकली के बीच में जो आपस में ये बातें कर रहे हैं कि लगातार जो ट्रैक्टर कटाई के लिए हार्वेस्टर मशीन, थ्रेशर मशीन आने की वजह से जो इनको पहले काम मिलता था अब वो भी बंद हो गया है। रामकली कहती है कि इस समय मुझे तो बहुत ही ज़्यादा काम की ज़रूरत है और यहाँ मुझे काम मिलने वाला नहीं है, तो इसलिए मुझे रायगंज के जो भट्ठा है वहाँ पर जाकर के काम की तलाश करनी पड़ेगी। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि कृषि के अतिरिक्त जो छोटे-छोटे किसान या ऐसे किसान जिनके पास ज़मीन नहीं है, उनको अपनी अतिरिक्त आय के लिए क्या-क्या जुगाड़ लगाना पड़ता है।
और जब कोई किसान बड़ा किसान किसी को अपने यहाँ पर मजदूरी पर रखता है तो उस मजदूर का उस खेत में पैदा होने वाले उपज पर कोई अधिकार नहीं होता, क्योंकि उसे उसकी मजदूरी या तो नकद या वस्तु के रूप में मिलती है। जिस वस्तु के कटाई के लिए उसको रखा गया था, या तो वो वस्तु ही उसको दी जाएगी या उसको काम करने के बदले में पैसे दिए जाएँगे। और एक दिन का सरकार द्वारा खेतों में काम करने वाले श्रमिक का न्यूनतम वेतन तीन सौ रुपये निर्धारित किया गया है। लेकिन जब काम नहीं होता तो जो बड़े किसान हैं वो इनको सस्ते पारिश्रमिक पर भी अपने पास रख लेते हैं। जैसे डाला को मात्र एक सौ साठ रुपये ही मिलते हैं, जबकि सरकार ने तो तीन सौ रुपये निर्धारित किए थे। अब जो ये छोटे किसान होते हैं, यदि इनको अपने ज़मीन कृषि करनी है तो इनके पास पूंजी कहाँ से आती है? जो छोटे किसान होते हैं वो साहूकारों से या गाँव के बड़े किसान से पैसा उधार लेते हैं। अब एक महिला है सविता, जो अपनी एक हेक्टेयर ज़मीन पर गेहूँ पैदा करना चाहती है, लेकिन बीज, कीटनाशक, पानी, अपने औजारों की मरम्मत के लिए इसको बहुत सारे पैसों की ज़रूरत है। तो ये एक बड़े साहूकार से पैसे लेगी, लेकिन बड़ा साहूकार इसको ब्याज की उच्च दर पर पैसा देता है और ये उस ज़मीन पर इसकी इतनी पैदावार नहीं होती है ताकि ये अपना ये जो इसने ऋण लिया है इस साहूकार से वो चुका सके। अब अगली बार जब दूसरा मौसम आएगा दूसरी फसल के लिए तो इसको फिर से ब्याज लेना पड़ेगा और ये फिर से उच्च दर लगाएगा। इसका मतलब ये जो है कर्ज पर कर्ज पर कर्ज लेती जाएगी और धीरे धीरे इस साहूकार के कर्ज जाल में फंस जाएगी। इसके विपरीत इसके विपरीत जो बड़े किसान होते हैं उनको तो कुछ उधार लेने की ज़रूरत ही नहीं होती, क्योंकि उनके पास बड़े बड़े खेत होते हैं जिससे उनको ज़्यादा पैदावार होती है और उस ज़्यादा पैदावार में से वो अपने परिवार के ज़रूरत के अकॉर्डिंग के अनुसार अपना अनाज बचा करके बाकी सामान को बाज़ार में बेच देते हैं, जहाँ से उनको उचित पैसे मिल जाते हैं। और ये जो बचत पैसा है इसी को ये दोबारा से इस खेत में निवेश कर देते हैं। तो इनका ये साइकिल चलता रहता है। इससे हम ये कह सकते हैं कि पूंजी जो है वो छोटे किसानों को ही ज़रूरत पड़ती है, बड़े किसानों को उधार या ऋण पर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
अब हमने ये तो देख लिया कि पालमपुर गांव के लोग कृषि कार्य में से उतना लाभ नहीं कमा पा रहे हैं कि उनके परिवार की ज़रूरतें आसानी से पूरी हो जाएं। तो इसके लिए उन्हें अब कुछ ऐसी क्रियाएं करनी पड़ेंगी जो कृषि से अलग होती हैं, जिन्हें हम कहते हैं गैर कृषि क्रियाएं, गैर कृषि उत्पादन क्रियाएं। उसमें सबसे पहले है डेयरी। डेयरी जो है पालमपुर में काफ़ी प्रचलित है। लोग अपनी भैंसों को कई तरह की घास और बरसात के मौसम में उगने वाले ज्वार बाजरा खिला करके दूध को निकट के रा, बड़े रायगंज में बेच आते हैं। और शाहपुर से भी दो व्यापारी रायगंज में दूध ग्रहण करने के संग्रहण करने के लिए आते हैं। अब पचास से भी कम लोग ऐसे हैं जो विनिर्माण कार्य में लगे हुए हैं। छोटी छोटी फैक्ट्रियों में, कस्बों में जाकर के उनमें उत्पादन कार्य करते हैं। और जैसे हम मिश्री लाल की कहानी ले लेते हैं। मिश्री लाल एक गन्ना पेरने की मशीन लेकर आता है जो बिजली से चलती है, अपने खेत में लगाता है और गन्नों को पेरने का काम बैलों की मदद से करता है। अब लोग इसे मशीनों से काम करना पसंद करते हैं। मिश्री लाल दूसरे किसानों से भी गन्ना खरीद कर उससे गुड़ बनाता है और फिर उस गुड़ को शाहपुर के व्यापारियों को बेच देता है। तो इस पूरी प्रक्रिया में मिश्री लाल को थोड़ा लाभ कमा प्राप्त हो जाता है। दूसरा हम स्टोरी करीम की पढ़ते हैं। करीम जो है गांव में एक कंप्यूटर केंद्र खोल लेता है और कई सारे जो विद्यार्थी हैं शाहपुर कॉलेज जाने लगे हैं। तो करीम ने देखा कि गांव के कई छात्र शहर की कंप्यूटर कक्षाओं में जाते हैं और गांव से भी दो महिलाओं के पास कंप्यूटर अनुप्रयोग की डिग्री थी, तो उसने उन्हें काम पर लगाने का निश्चय किया और कंप्यूटर खोले और अपने घर में बाजार की ओर खुले बाहर के कमरे में कक्षाएं प्रारंभ कर दी। इससे इन कक्षाओं के प्रारंभ होने से उसको भी थोड़ा लाभ मिल गया। उसी तरह से एक तीसरी गैर कृषि क्रिया है, वो है दुकानदारी। पालमपुर गांव के जो लोग हैं वो छोटी छोटी ज़रूरतें पूरे करने के लिए चावल, गेहूं, चाय, तेल, बिस्किट आदि ज़रूरतों को पूरा करने के लिए छोटे छोटे जनरल स्टोर खोल लेते हैं, जिससे उनको अतिरिक्त आय हो जाती है। और इसके बाद चौथा हमारी जो गैर कृषि क्रिया है वो है परिवहन। हमने ये तो पढ़ा था कि पालमपुर गांव के जो लोग हैं उनके वहाँ ट्रांसपोर्ट के यातायात के अनेक साधन हैं।
दूसरा, जब ये जो छोटी छोटी गुड़ बनाने के उद्योग या दूध बेचने जाने के लिए या फिर अपनी दुकानदारी के सामान खरीदने के लिए इनको यातायात के अनेक साधनों की ज़रूरत पड़ेगी और यातायात के साधन अपने आप तो चलेंगे नहीं, वहाँ हमें ड्राइवर्स की ज़रूरत होगी। तो परिवहन जो है वो भी एक अतिरिक्त आय कमाने का साधन बनकर तेज़ी से उभरा है। मुझे आशा है आपने इस अध्याय में उत्पादन किसे कहते हैं, कृषि से उत्पादन कैसे किया जाता है और गैर कृषि क्रियाएं करके अतिरिक्त आय कैसे कमाई जाती है, इन सभी प्रश्नों के उत्तर मिल खोज लिए होंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये अध्याय पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब का बटन दबा दें। उसके साथ साथ सब्सक्राइब के बटन के पास बेल को दबाना ना भूलें, उससे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।